Hello friends and very warm welcome to Chiki's Biology another video. In this video today we will discuss about IIT Kharagpur PhD Biosciences Department and Bioengineering Department interview questions. आज हम लोग अपने इस टॉपिक पे बात करेंगे और आप मेरे साथ में इस video में स्टार्टिंग से लेके एंड तक कनेक्ट जरूर रहें। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन के बटन को भी वहाँ पे प्रेस ज़रूर कर दें। फ्रेंड्स, बायोसाइंसेज जो डिपार्टमेंट है वो सेपरेट इंटरव्यू कंडक्ट कराता है और जो Biotechnology Department है IIT खड़गपुर का वो सेपरेट इंटरव्यू कंडक्ट कराता है पीएचडी में एडमिशन देने के लिए। और एग्री एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में भी आप लोग जो हैं अप्लाई कर सकते हैं पीएचडी के लिए। तो यहाँ पे तीन डिपार्टमेंट्स हैं जहाँ पे आप लोग पीएचडी कर सकते हैं और इंटरव्यू दे सकते हैं। सबसे ज़्यादा जो चांसेस होते हैं पीएचडी के वो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में होते हैं, यहाँ पे हाई चांसेस होते हैं। और मीडियम जो चांसेस होते हैं वो Biotechnology Department में होते हैं। और सबसे कम जो चांसेस होते हैं पीएचडी एडमिशन मिलने के वो बायोसाइंसेज डिपार्टमेंट में होते हैं, क्योंकि यहाँ का जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है या जो इंटरव्यू का लेवल है वो बड़ा हार्ड माना जाता है। Biotechnology Department का मीडियम माना जाता है क्राइटेरिया और एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का सबसे इजी माना जाता है। और जो इंटरव्यू होता है वो सीरियस मोड में यहाँ पे होता है, मीन्स कि सीरियस इंटरव्यू लिया जाता है आईआईटी के प्रोफेसर्स के द्वारा यहाँ पे। और ये इंटरव्यू ऑनलाइन मोड में भी हो सकता है और ऑफलाइन मोड में भी हो सकता है। और इंटरव्यू का जो ड्यूरेशन रहता है वो टेन मिनट्स का रहता है मिनिमम। और जो बेसिक नॉलेज आपकी होती है आपके सब्जेक्ट को लेके वो चेक की जाती है इस इंटरव्यू में। यहाँ पे कोई रॉकेट साइंस आपसे नहीं पूछी जाती, आपका बेसिक नॉलेज चेक किया जाता है। और ज़्यादा जो क्वेश्चंस आते हैं वो बायोफिजिकल टेक्निक से आते हैं। बायोफिजिकल टेक्निक में सॉरी, जैसे आप लोगों ने जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, वेस्टर्न ब्लॉट ये सब पूछा जाता है, या फिर एचपीएलसी के बारे में पूछा जाता है। बायोफिजिकल टेक्निक्स जितनी भी हैं उनके बारे में यहाँ पे पूछा जाता है। तो ये मेरा सजेशन है कि आप लोग बायोफिजिकल टेक्निक्स के बारे में ज़रूर पढ़ के जाएं अगर आप यहाँ पे इंटरव्यू दे रहे हैं। और जो आपका फेवरेट सब्जेक्ट है उसके बारे में भी क्वेश्चन से पूछे जा सकते हैं, और जो आपका रिसर्च इंटरेस्ट है उसके बारे में भी क्वेश्चन वहाँ पे पूछे जा सकते हैं। और आपसे फर्स्ट ये पूछा जाएगा what is your research interest या फिर what is your favourite subject. फिर आपसे यहाँ से क्वेश्चन अराइज किए जाएंगे और उनका आपको वहाँ पे सूटेबल आंसर देना होता है, तभी आपके चांसेस वहाँ पे बढ़ते हैं फाइनल सिलेक्शन के। और यहाँ पे आपसे एक क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि why are you interested in IIT Kharagpur. तो फ्रेंड्स इस तरह के भी कुछ पर्सनल क्वेश्चंस जो है आपसे पूछे जा सकते हैं। और जो आरएनए, डीएनए और प्रोटीन से जुड़ी हुई बायोफिजिकल टेक्निक्स हैं उनके बारे में ज़्यादा फोकस आपको करना पड़ेगा अगर आप यहाँ पे इंटरव्यू देना चाहते हैं। So thank you friends, thank you for watching and do subscribe the channel for upcoming videos and latest updates. Thank you friends.